सो, दोस्तों मेरे पास यहाँ पे कुछ गेम है जैसे कि आप देख सकते हैं Resident Evil 4 remake, God of War वगैरह। लेकिन जब मैं इन गेम की अपडेट फाइल को इंस्टॉल करने के लिए जाता हूँ तब मुझे मैसेज देखने को मिलता है अपनी स्क्रीन पे, जैसे कि आप देख सकते हैं। आ, हो सकता है आपको लास्ट में कुछ डिजिट चेंज मिले आपके केस में, क्योंकि वो अलग अलग हो सकते हैं, बट प्रोसेस सेम रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए, सबसे पहले मेरे पास यहाँ रेजिडेंट एविल 4 है जो कि मैं आपको दिखा दूँ। तो यहाँ पे मैंने इसे अपडेट नहीं कर रखा है फिलहाल, सिर्फ ये मेरे पास गेम पड़ी है और अब मुझे इसे जो है अपडेट करना है, ठीक है। तो अपडेट करने के लिए जब मैं जाता हूँ अपनी सेटिंग में और यहाँ पे गोल्ड हैंड में और यहाँ पर मैं डिबग सेटिंग में जाके अपनी पैकेज को इंस्टॉल करता हूँ। यहाँ पर मेरे पास इसकी अपडेट फाइल भी है, ये रही। तो मैं सिंपल इस पर क्लिक करता हूँ और जब मैं इसको अपडेट करता हूँ दोस्तों तो आप देखिएगा मेरी स्क्रीन पे क्या मैसेज शो होता है। अगर आपको भी किसी भी गेम से रिलेटेड इस तरीके का मैसेज शो हो रहा है तो आपको मैं उस Fix करने के बारे में बताऊँ आप किस तरीके से उसको जो है Fix कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को स्किप मत करना क्योंकि मैं आपको proper step by step guide करूँगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पे क्या एरर आया, जैसा कि मैंने आपको दिखाया था CE-36244-9। अब ये आपको भी सेम आ सकता है या थोड़ा सा अलग आ सकता है आपके गेम के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो आप लोगों को इस प्रॉब्लम को किस तरीके से Fix करना मैं आज आपको वही बताने वाला हूँ, बस आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है। तो चलिए चलते हैं पीसी की स्क्रीन पर और मैं आपको सारी चीज़ें बताता हूँ और गाइड करता हूँ किस तरीके से आपको इस प्रॉब्लम को Fix करना है। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं अपनी इस प्रॉब्लम को किस तरीके से Fix करें। तो यहाँ पर मैंने एक गेम डाउनलोड करके रखी है जो कि रेजिडेंट एविल 4 रीमेक है और यही गेम मुझे वहाँ पे एरर दे रही थी, यानी कि मैं इसकी अपडेट फाइल को जब इंस्टॉल कर रहा था तो मुझे एरर शो हो रहा था। सिंपली मैं इसको ओपन करता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे मेरे पास गेम है और यहाँ पे उसकी अपडेट फाइल है, ठीक है। अब दोस्तों आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पर गेम की एक आईडी होती है, देखिए कूसा 33388। अब ये जो आपकी आईडी होती है यही आपकी अपडेट में और गेम में दोनों में सेम होनी चाहिए, अलग अलग नहीं होनी चाहिए। ये देखिए कूसा 33388, तो दोनों में सेम होनी चाहिए। अब ये सेम हो गई। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, इन दोनों को एक एक फोल्डर में लेके आना है, ठीक है। जैसे कि दो अलग अलग फोल्डर हैं तो इनको एक न्यू फोल्डर में लेके आना है। मैं यहाँ पे स्क्रीन पे कर लेता हूँ डेस्कटॉप पे, ताकि आप लोगों को समझाने में आसानी हो। इसको ओपन करता हूँ और अपने दोनों गेम और अपडेट को दोनों को मैं यहीं पे कॉपी या मूव कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसे भी मूव कर लेता हूँ। अब दोस्तों आपको क्या करना है, ये आपने दोनों एक फोल्डर में ले ली। अब आपको जाना है मेरे टेलीग्राम चैनल पे, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। वहाँ पे जाके आपको एक ही जिप फाइल मिलेगी, मैं बताता हूँ आपको ये वाली, जिसका नाम है PS4 tools V forty one. ये आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। इसको डाउनलोड करके एक्सट्रैक्ट हेयर कर लें। उसके बाद दोस्तों इसका कोई काम नहीं, इसको डिलीट कर सकते हैं आप। ये आपके सामने इस तरीके का फोल्डर आ जाएगा, इसको ओपन करें। ओपन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे फर्स्ट पे रन लिखा है, ठीक है। सिंपल इस पर डबल क्लिक करें। ये आपसे इस तरीके से पूछता है, तो आपको यहाँ पे मोर इन्फो पे क्लिक करके इसको रन एनीवे कर देना है।
उसके बाद फिर से पूछेगा तो फिर से यही सेम प्रोसेस, यहाँ पे यस पे क्लिक करना है और ये इस तरीके से सक्सेसफुल हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे वेट करेंगे, ये कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद इसको क्लोज कर देंगे। और दोस्तों आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है, आपकी गेम की साइज़ जितनी भी है ना, यहाँ पे देखिए मैंने दोनों को सिलेक्ट किया गेम और अपडेट को, तो यहाँ पे तीस जी बी बता रहा है, तो आपकी ड्राइव में उतना जी बी स्पेस होना चाहिए, ठीक है। देखिए मेरी इसमें थर्टी एट जी बी अभी फ्री है, तो आपके पास इतना स्पेस होना चाहिए, क्योंकि ये प्रोसेस होने में क्या होता है, ये अपनी गेम की फाइल को एक्सट्रैक्ट करेगा, अनजिप करेगा उसको, और इसको भी करेगा, और उसके हिसाब से फिर ये मैच करेगा, ठीक है। तो क्या करना है आपको, पहले स्पेस बना लेनी है, उसके बाद आपको दोनों को इस तरीके से सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पे एक नया ऑप्शन नज़र आएगा पी एस थ्री टूल्स, इस पर आपको यहाँ पे इस तरीके से आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन नज़र आएगा रीमेरी। सिंपल इस पर क्लिक कर दें और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको रन एनीवे पे क्लिक कर देना है, यानी कि रन पे। और यहाँ पे आपको कुछ देर का प्रोसेस लगेगा ये, तो आपको यहाँ पे वेट करना है। ये नहीं कि आपने माउस कीपैड को कुछ खड़खड़ खड़खड़ कर ही रहे हैं, मतलब कीपैड में कुछ टाइप कर रहे हैं या कुछ ना एंटर वगैरह हिट कर रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं करना है। आपको यहाँ पे सिंपली वेट करना है। ये प्रोसेस में थोड़ा टाइम लगेगा बट स्टिल ये हो जाएगी। ये हो जाती है, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। ओके दोस्तों, तो आपको जब इस तरीके से यहाँ पे मैसेज आ जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं रीमेरी कंप्लीट हो गया अपना डॉट पी के जी, ठीक है। और यहाँ पे बता रहा है प्रेस एनी की टू कंटिन्यू, तो यहाँ पे आपको एंटर हिट कर देना है और ये क्लोज हो जाएगा। अब आप देखेंगे तो आपके उसी फोल्डर में जहाँ पे आपने गेम और अपडेट को रखा था वहाँ पे एक न्यू फाइल क्रिएट हो गई है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इस न्यू फाइल को अपनी यूएसबी पेन ड्राइव में कॉपी कर लेना है। मैं जल्दी से कॉपी कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको सिंपल यहाँ से उठा के ड्रैग एंड ड्रॉप कर लूँगा। और यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पे लिखा भी होगा रीमैरी, ठीक है। तो आप यहाँ पे रीसाइज को थोड़ा सा कर लेते हैं और इसको बढ़ा देता हूँ मैं ताकि आप लोगों को दिखे। देखिए ये लिखा हुआ है रीमैरिड, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ आपको कंफर्म हो जाएगा कि हाँ ये हमने जो फाइल अपडेट वाली थी, यहाँ पे देखिए अपडेट लिखा हुआ है, तो ये अपडेट जो रीमैरी करी थी वो फाइल है। अब सिंपली आपको क्या है, इसको कॉपी कर लेना है और फिर उसके बाद इंस्टॉल करना है, तो ये आपकी हो जाएगी। मैं आपको एक बार करके दिखा भी देता हूँ, मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने अपने PlayStation4 में अपनी पेन ड्राइव को प्लग इन कर लिया है। उसके बाद मुझे सिंपल यहाँ पे सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे गोल्ड हैंड पे जाना है, उसके बाद यहाँ पे फिर से डिबग और उसके बाद पैकेज इंस्टॉलर। अब उसके बाद आपकी यहाँ पे रीमैरिड वाली फाइल आपको शो हो जाएगी। सिंपली इस पर एक्सप्रेस करेंगे, ये आपसे इस तरीके से पूछ सकता है कि आपकी फाइल ऑलरेडी इंस्टॉल है, तो आपको हमेशा यस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपकी प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी और अब आप देखेंगे तो आपकी ये जो, जो एरर दे रही थी आपकी गेम, आपकी अपडेट फाइल, तो वो अब आपको एरर नहीं देगी। मैं यहाँ पे आपको लाइव जो है दिखा रहा हूँ आपकी स्क्रीन पे, आप देख लीजिए। और एक चीज़ और मैं बता दूँ दोस्तों, अगर आपको यहाँ पे फिर भी वो एरर सेम शो हो रहा है, इतना प्रोसेस करने के बाद भी वो एरर फिर से आ रहा है, तो आपको अपनी यूएसबी पेन ड्राइव को चेंज कर लेना है, ठीक है। आपको अपनी यूएसबी पेन ड्राइव को चेंज कर लेना है, दूसरी पेन ड्राइव ले लेना है, क्योंकि वो पेन ड्राइव में प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पे मैं आपके सामने देखिए लाइव दिखा रहा हूँ, यहाँ पे मैं वेट करता हूँ।
ये देखिए दोस्तों, इसने कंप्लीट इंस्टॉलेशन कर दी है और कोई भी मुझे एरर शो नहीं हुआ। तो अब मैं आपको गेम की अपडेट फाइल में जाके दिखाता हूँ, इसका साइज़ दिखाता हूँ। पहले इसका कुछ चौबीस या छब्बीस जी था, अभी हम जाके देखते हैं इसका साइज़ कितना हो गया है। ये देखिए सक्सेसफुली हो गया है। यहाँ पे मैं अपने गेम पे जाता हूँ, नहीं ऑप्शन की, और उसके बाद यहाँ पे आ, हम इसकी इन्फो में जाएंगे और यहाँ पे आप देखिए पहले यहाँ पे छब्बीस जी बी कुछ बता रहा था, अब थर्टी टू जी बी बता रहा है। मतलब अपनी जो अपडेट फाइल थी वो प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल हो गई है। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं फिर ऐसे किसी इंटरेस्टिंग कंटेंट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
To change your.